RIE से आप B.Ed परस्यू कर रहे हो, B.Ed M.Ed परस्यू कर रहे हो, M.Ed परस्यू कर रहे हो, टीचर एजुकेशन के फील्ड का कोई भी डिग्री परस्यू कर रहे हो, पेपर स्ट्रक्चर आपको सेम देखने के लिए मिलेगा कि language proficiency, teaching aptitude, reasoning ability, यही टोटल तीन सेक्शन पेपर में पूछता है, जहां से टोटल 80 क्वेश्चंस आते हैं, जो कि पेपर 120 मिनट्स में आपको करना होता है। इसमें मुद्दे की बात यह है कि देखो कोई सा भी आप टीचर एजुकेशन में कोर्स कर रहे हो, B.Ed, B.Ed M.Ed, M.Ed, level अलग अलग होता है, ठीक है। तो B.Ed का दे रहे हो तो वहां पर इन्हीं सेक्शन से अलग लेवल क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, B.Ed M.Ed वाले पेपर में अलग लेवल क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, M.Ed वाले में अलग लेवल का देखने के लिए मिलेगा। इन सभी अलग अलग लेवल्स का video lecture, notes, mock test, ये सब आपको Delhi Bytes के एप्लीकेशन में मिल जाएगा, डिपेंडिंग ऑन your need. तो अपनी जरूरत देखने के हिसाब से ही आप उसको लीजिएगा। थोड़ा सा प्रिपरेशन पे बात समझ लेते हैं। पेपर में तीन सेक्शन आता है, language proficiency, teaching aptitude, reasoning ability. तो ये जो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी है ना, यहां पर लैंग्वेज का सिंपल सा मतलब है कि आपसे इंग्लिश का क्वेश्चन पूछेगा। तो कोई हिंदी मीडियम का बच्चा ये कंफ्यूज ना हो कि अरे यार मैं तो हिंदी मीडियम का हूं। देखिए आपका मीडियम चाहे हिंदी हो, वो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी में इंग्लिश पूछ रहा है तो इंग्लिश का क्वेश्चन इंग्लिश में ही रहेगा। और बस ये है कि आप हिंदी मीडियम के भी हो तो ये क्वेश्चन इजीली मैनेजेबल है। मैनेजेबल क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर आपको पैसेज वगैरह भी देखने के लिए मिलेगा पेपर में कि मतलब अपठित गद्यांश दिया हुआ है, इंग्लिश में दिया हुआ है, तो उसको पढ़ करना, अटेम्प्ट करना ईजी हो जाता है। उसी प्रकार चलते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि। शिक्षण अभिरुचि का क्या है कि भाई सब लोग पहली बार पढ़ रहे होते हैं, कोई भी कैंडिडेट हो, कोई भी ऐसा नहीं कि ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन में टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ के आया हो, तो ये भी यहाँ पर थोड़ा सा इजीली मैनेजेबल हो जाता है। और रीजनिंग एबिलिटी में भी ऐसा है कि कोई ऐसा बच्चा है जो मैथ बैकग्राउंड का नहीं है, तो just for your information, reasoning सब पहली बार ही पढ़ रहे होते हैं। हाँ, बस थोड़ा मैथ बैकग्राउंड के रहोगे तो आपको रीजनिंग में दो चार कुछ एडिशनल एडवांटेज मिल जाएगा, किसी क्वेश्चन को करने का जो तरीका होता है मैथ्स बैकग्राउंड वाले बच्चों को थोड़ा लाभ मिल सकता है। लेकिन सारे सेक्शन ऐसे हैं कि सभी लोग उसको बहुत आराम से मैनेज कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो ओवरऑल मुद्दे की बात यह है ना कि प्रिपरेशन से पहले आपको regional institute of education RIE को बहुत सीरियसली लेना होगा। जैसे कि जो NCERT RIE है, ठीक है, ये इंडिया में सबसे टॉप की टीचर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशन है। अब बहुत लोग होता है कि इसके बारे में सुने नहीं रहते हैं, जानते नहीं रहते हैं, तो दुनिया में बहुत सारी ऐसी अच्छी बातें, अच्छी यूनिवर्सिटी, अच्छे कोर्सेज है जिसके रिगार्डिंग आप ना सुने होते हो ना जानते रहते हो, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो एग्जिस्ट नहीं करता है। और इंडिया में सबसे टॉप का रेपुटेड इंस्टीट्यूट है। इनफैक्ट कोई सा भी आप NCERT वगैरह का बुक खोलना तो देखा करो शुरुआत में बहुत सारे जो ऑथर्स का कंट्रीब्यूशन रहता है NCERT के बुक लिखने में, उनका नाम लिखा रहता है, उनका कभी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पढ़ना, या तो वो B.Ed M.Ed या फिर B.Ed M.Ed या तो फिर एजुकेशन में पीएचडी वगैरह, कुछ ना तो कुछ ऐसा रहता है जो NCERT RIE वगैरह से किए रहते हैं। और ये NCERT RIE teacher education के फील्ड को डेडिकेटेड एकदम संस्थाएं हैं, सौ सौ एकड़ में इन लोगों के कैंपस हैं, इतने बड़े बड़े आपको कैंपस देखने के लिए मिल जाएगा।
और जो क्या कहते हैं प्लेसमेंट सेल वगैरह बहुत अच्छा है, बीएड वगैरह बहुत अच्छे से कराते हैं, लैब वगैरह बहुत अच्छा है, Teacher Education का कोई भी कोर्स बहुत अच्छे से कराते हैं। तो इसलिए आपके दिमाग में एक सीरियसनेस रहना चाहिए NCERT RIE को लेकर कि अगर मैंने भाई फॉर्म फिल किया है तो I have to make through this institution at any cost, whatever it takes. क्योंकि अगर आप फेल हो जाओगे आधा नंबर एक नंबर से तो फेल होने का जिंदगी में कोई रिवॉर्ड नहीं मिलता है। तो whatever it takes you have to make through the exam. तो ये भी आपको समझना होगा कि कोई जरूरी नहीं कि बचपन से यहाँ आते आते आप पढ़ने में बहुत अच्छा ही हो या फिर सभी सब्जेक्ट्स पर आपका कमांड ही हो, लेकिन अगर आपका ढंग का प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी है, सही प्लानिंग है, तो आप मेक थ्रू कर सकते हो। जैसे मान लो तुम सिर्फ ये बात देख के मत डर जाओ कि अच्छा कोई बहुत अच्छा कार चलाता है तो इससे तो मैं जीत ही नहीं सकता हूं। अबे हो सकता है साइकिलिंग में तुम उससे जीत जाओ, हो सकता है साइकिल तुम उससे अच्छा चलाते हो, हो सकता है तुम बाइक उससे अच्छा चलाते हो। सभी जगह पर अलग-अलग रिक्वायरमेंट है, बस है क्या कि डेस्टिनेशन कहां पर है वहां पर आप देखिए। बात कहने का सेंस है कि मछली को पेड़ चढ़ने के लिए नहीं करना है कहना है, और पेड़ चढ़ने वाले जानवर को पानी के अंदर डुबकी लगाने के लिए नहीं कहना है। तो पेपर स्ट्रक्चर्स वही हैं, आई मीन, आई मीन, अ, देखिए डिग्री वही है, पेपर स्ट्रक्चर्स को आपको लेकर समझना होगा। जो मैं बार-बार बात कह रहा हूं कि जो पेपर स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो बहुत मैटर करता है कि वही जो पेपर स्ट्रक्चर है वो पेपर स्ट्रक्चर ये जो दौड़ है ना आपके लिए मल्टीपल टाइम्स इजी बना देता है। मान लो अगर आपने कोई भी और बीएड का एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा, लेट से CUET का दिया होगा, जामिया का दिया होगा, आईपी का दिया होगा, कोई का, का भी दिया होगा, तो यहां पर तुमको देखने के लिए मिलेगा कि इसका पेपर स्ट्रक्चर थोड़ा सा सिंपल है। Language proficiency English, teaching aptitude 30 question, reasoning ability 30 question. तो है क्या कि आप जिस भी एरेना या फील्ड में आप दौड़ रहे हो, जरूरी है कि उस फील्ड में आप बेस्ट परफॉर्म करो। कहने के सेंस आप साइकिलिंग कर रहे हो, आप मछली हो पानी में तैर रहे हो, तो कहने के सेंस है कि आप बहुत तेजी से बहुत अच्छा तैर सको, आप पेड़ पे चढ़ रहे हो तो बहुत अच्छे से वो पेड़ पर चढ़ सके। तो यहां पर यही है कि पेपर स्ट्रक्चर तो वही है जो आपको देखने के लिए मिल रहा है, मतलब जो डिग्री आपको मिलेगा वो तो सेम ही मिलेगा, बस है क्या कि उसी बीएड का डिग्री परस्यू करने के लिए, उसी Teacher Education के फील्ड का डिग्री परस्यू करने के लिए चार अलग-अलग संस्थाएं चार अलग-अलग तरह का पेपर स्ट्रक्चर देती हैं। तो जो आरआई का पेपर स्ट्रक्चर है ना, वही आपका सबसे बड़ा जो है पंचिंग पॉइंट है, और उसको अगर आप डिकोड कर लोगे, 10 दिन पहले भी ठीक से पढ़ लोगे तो भी आपका काम बन जाएगा, 5 दिन पहले भी आप ठीक से पढ़ लोगे तो भी आपका काम बन जाएगा। जैसे कि मैं आ जाता हूं लैंग्वेज पर, देखो अगर तुमको आज तक अंग्रेजी नहीं आती है तो मैं समझाते समय आपको कोई झाड़ पे नहीं चढ़ाऊंगा कि अच्छा आज तक अंग्रेजी नहीं सीखे तो अगले दिन से तुम करने लगोगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन हाँ एक बात जरूर कर सकते हो कि तुम देखो कि लैंग्वेज में वो जो इंग्लिश का सेक्शन पूछ रहे हैं, उस इंग्लिश के सेक्शन में किस किस तरह का क्वेश्चन आ रहा है, क्या पैसेज है, ठीक है, अगर, अ, इडियम्स फ्रेसेस हैं, या फिर एक्टिव पैसिव है, या फिर डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, तो आप देखो कि उसमें से कौन सा क्वेश्चन आप कर पा रहे हो। सिनोनिम एंटोनिम है तो इंग्लिश की स्टैंडर्ड आर एस अग्रवाल वगैरह की बुक आती है, आप वो ले सकते हो, आपके पास मोस्ट प्रोबेबली अब तक होगा भी, नहीं भी है तो भी अगर इंग्लिश की दो चार टॉपिक्स पर आपका कमांड रहता है तो मान लो वहां से ट्वेंटी क्वेश्चन आता है, ट्वेंटी में अगर आप इंग्लिश मीडियम के नहीं भी हो तो कौन तुमसे कह रहा है कि बीस में तुमको बीस लाना है, लेकिन जीरो भी तो मत लाओ, जीरो भी तो मत लाओ, कम से कम इतना रहे कि गिरी से गिरी हालत में आठ से दस लाओ, तुम इतने का ही टारगेट लेके चलो। ऑन एन स्टैंडर्ड अगर एक कैंडिडेट चौदह से पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश में खींच देता है तो बहुत अच्छा मतलब एडवांटेज आपको देखने के लिए मिलेगा कि आप पेपर में सिलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हो। टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि, ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड, टीचिंग एप्टीट्यूड भाई सब लोग पहली बार पढ़ रहे होते हैं, कोई भी ऐसा बच्चा है जो Delhi Bytes पर आरआई का कोर्स वगैरह लिया है और या फिर वो अभी भी इसी बात में है कि नहीं भैया वो नहीं अफोर्ड कर सकता है, या फिर ऐसा है कि नहीं अपने ऊपर तुम एक रुपया खर्चा करने को रेडी नहीं हो प्रिपरेशन के लिए, तो आपको जस्ट मैं बता दूं ये चीज भी साथ में मैं आपको इसको मैं इसमें इंक्लूड कर दे रहा हूं। आप Delhi Bytes के ऐप या वेबसाइट में जाओ और ये कोड यूज करो, ठीक है, आप Delhi Bytes के ऐप में या वेबसाइट पर, ठीक है, किसी एक जगह पर आप परचेज कर सकते हो, ठीक है, और यहाँ पर जो है आप स्पेस दे देना, ठीक है, यहाँ पर स्पेस देना, Delhi Bytes पर आप स्पेस दोगे और सीटेड लिख देना, ठीक है, ये कोड आप यूज कर देना, आपको अच्छा खासा ऑफ हो जाएगा। सिक्स ट्रिपल नाइन का चीज जो आपको मात्र वन ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा, आपको नोट्स मिल जाएगा, मॉक टेस्ट मिल जाएगा, सारा कुछ मिल जाएगा। इतना तो बेसिक आपको पे करना ही पड़ेगा प्रिपरेशन के लिए, तो उससे भी आपका काम बन जाएगा। थोड़ा मोड़ा भी जो अफोर्ड कर सकते हैं, मान लो कोई उसके बाद भी कि नहीं हम वो भी नहीं कर सकते हैं, तो जो बता रहे हैं उतना ही कर लीजिए आप। ये जो टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि ना, सब पहली बार ही पढ़ रहे होते हैं, तो मान लो जो मैंने बताया तुम कह रहे हो कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, नहीं अफोर्ड कर सकते हो तो मान लो क्वेश्चन वगैरह नहीं प्रैक्टिस कर पाओगे, मॉक वॉक प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, नोट्स नहीं रहेगा, फिर भी टीचिंग एप्टीट्यूड शिक्षण अभिरुचि को लेकर ये मैं कहूंगा कि Delhi Bytes के यूट्यूब पर जाओ, वहां चैनल की प्लेलिस्ट में टीचिंग एप्टीट्यूड का एक प्लेलिस्ट होगा, शिक्षण अभिरुचि का एक प्लेलिस्ट होगा। नुपुर मैम जो खुद एक गवर्नमेंट टीचर है, जिन्होंने बीएचयू से अपना बीएड वगैरह कर रखा है, उन्होंने पूरा लेक्चर सीरीज बना के रिकॉर्ड कर रखा है। पूरा जो टीचिंग एप्टीट्यूड वाला प्लेलिस्ट है, सभी वीडियो लेक्चर्स को तुम चार से पांच बार देख डालो, सभी वीडियो लेक्चर्स को चार से पांच बार देख डालो, एकदम रट जाए। एग्जाम में जो शिक्षण अभिरुचि टीचिंग एप्टीट्यूड से आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, डैम श्योर रहो कि 99% क्वेश्चंस तुम इस पूरे प्लेलिस्ट को देखने के बाद बहुत इजी तरीके से आप उसको अटेम्प्ट कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ये अप्रोच आप रखिए, टीचिंग एप्टीट्यूड सब पहली बार ही पढ़ रहे होते हैं, जो जितना ढंग से उसको प्रिपेयर कर ले। लास्ट में आते हैं रीजनिंग है, ध्यान देना रीजनिंग बोल रहा हूं, ठीक है, रीजनिंग है। कहीं पर भी मैथ नहीं लिखा हुआ है। मैथ और रीजनिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क है भाई। रीजनिंग में क्या है कि मान लो तुम्हारे आगे ये पोस्टर रखा है, मैं तुमसे कह दूँ कि भाई इसका मिरर इमेज क्या होगा, कि इसके आगे शीशा लगा देंगे तो कैसे दिखेगा, ये अगर पानी में देख रहा है कोई तो कैसे दिखेगा। ये टोटल प्रैक्टिस की बात है कि A B C D is one two three four, तो डब्ल्यू एक्स वाई जेड क्या होगा, ठीक है, पी क्यू आर एम ये है तो उसका एल एम एन ओ क्या होगा, कुछ इस तरह के कोड वाइज होते हैं। तो वो टोटल प्रैक्टिस के ऊपर है। सब रीजनिंग पहली बारी सीख रहे होते हैं, पहली बारी कर रहे होते हैं, बस थोड़ा कोई मैथ बैकग्राउंड का होता है तो उसको एडिशनल एडवांटेज मिल जाता है। लेकिन अगर आप रीजनिंग में अच्छा प्रैक्टिस रखते हो तो सबसे बड़ा रीजनिंग का एडवांटेज क्या है कि once something is right that simply means it is right. कहने का सेंस ये है कि तुम इंग्लिश में चार ऑप्शन में टिक कर रहे हो, तुम डैम श्योर नहीं हो सकते हो कि कौन सा ऑप्शन सही है कौन सा गलत है, हो सकता है जो तुमने मार्क किया गलत है। लेकिन रीजनिंग में कोई क्वेश्चन सुलझा लियो और सही आपने कोड डिकोड कर लिया है तो हाई प्रोबेबिलिटी रहता है, 99% रहता है कि जो क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया है उसका जो आंसर आ रहा है वो सही है, वहीं उसी समय क्लियर हो जाता है आपको कि क्वेश्चन सही है कि नहीं है। तो ये आपको प्रैक्टिस का अप्रोच रखना होता है और टॉपिक वाइज समझना है कि कौन सा टॉपिक पढ़ लें, क्या कर लें, तो उसके लिए आप Delhi Bytes के यूट्यूब पर देख सकते हैं। सारी चीजों को मैं आपको दिखा देता हूं, एक्सप्लेन कर देता हूं। बाकी ये वाला जो मैं मटेरियल बता रहा था कि आप सभी लोग जाके Delhi Bytes के ऐप में जाके ले सकते हैं। ये सिक्स ट्रिपल नाइन की जगह मात्र वन ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है, ठीक है, ये मात्र वन ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है, ठीक है। Delhi Bytes के ऐप में भी जाके परचेस कर सकते हैं, वेबसाइट पर भी जाके परचेस कर सकते हैं। सिंपली Delhi Bytes स्पेस देकर सीटेट कोड आप यूज करिएगा, मात्र वन ट्रिपल नाइन में मॉक टेस्ट पूरा मिल जाएगा, नोट्स पूरा मिल जाएगा, वीडियो लेक्चर मिल जाएगा पूरा। उतना भी ढंग से कर लो, हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि आर आई B.Ed में आप मेक थ्रू कर जा रहे हो। तो यहाँ पर कुछ चीजें मैं आप लोगों को और शो कर दे रहा हूं। आप देखोगे कि Delhi Bytes की वेबसाइट पर भी मैं आपको दिखा दे रहा हूं और यूट्यूब पर भी मैं आपको दिखा दे रहा हूं, सो दैट थोड़ा आपको उसको प्रिपरेशन को लेकर अंडरस्टैंडिंग डेवलप करे हो कि अच्छा ठीक है, अगर आप कोर्स नहीं भी अफोर्ड कर सकते हो तो कम से कम इतना रहे कि हाँ मतलब आप एक मिनिमम बेसिक प्रिपरेशन करके जा रहे हो एग्जाम में, आप इजीली मेक थ्रू कर ले रहे हो, इतना तो आपके पास रहे ही। तो देखो भाई, ये यूट्यूब पर मैं दिखा दे रहा हूँ Delhi Bytes से कौन सा प्लेलिस्ट की तरफ से आपसे आप लोगों से बात कर रहा हूँ। देखोगे नुपुर मैम का टीचिंग एप्टीट्यूड शिक्षा अभिरुचि करके एक प्लेलिस्ट होगा। और देखिए एक तो ये वाला प्लेलिस्ट है टीचिंग एप्टीट्यूड शिक्षा अभिरुचि करके, एक ये है और एक और ऐसे ही होगा। तो सभी जो वीडियोस है ना उस प्लेलिस्ट में आप चार से पांच बार पूरा जो है आ, उन वीडियो लेक्चर्स को देख जाओ। ये देखो थर्टी वन वीडियोस का ये पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है। क्या जरूरी है कि यहाँ पर आप जो है इसको जो है ये जो प्लेलिस्ट पूरा बना हुआ है चार से पांच बार आप पूरा का पूरा इसको जो है देख जाइए, एकदम रट जाए। ये वाला भी प्लेलिस्ट ऊपर देख जाइएगा, वो भी पूरा रट जाए, ठीक है। और ये वाला, ठीक है, ये वाला भी पूरा देख जाइए। और आरआई का पेपर देने जा रहे हो तो बहुत जरूरी है कि आरआई एनसीईआरटी वाला पूरा प्लेलिस्ट भी आप देख लीजिए। क्यों? क्योंकि जो भी मैंने रीजनिंग को लेकर बोला, इंग्लिश को लेकर बोला, और क्या कहते हैं आ, आ, आपके टीचिंग एप्टीट्यूड को लेकर बोला, वो पूरा का पूरा आपको NCERT RIE B.Ed. 2024 वाले प्लेलिस्ट में देखने के लिए मिल जाएगा। सिलेबस यहाँ बहुत डिटेल में डिस्कस्ड है लाइन बाय लाइन। इस सिलेबस को आप गो थ्रू कर लीजिए, ये बात समझ लीजिए कि पेपर स्ट्रक्चर इतना कठिन नहीं है। अगर इस पेपर स्ट्रक्चर को फोड़ोगे तो फूट जाएगा, डिकोड करोगे तो डिकोड हो, हो जाएगा इजीली, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। बाकी Delhi Bytes पर भी आप आके ले सकते हो, वेबसाइट पर जा सकते हो, डायरेक्टली ऐप में भी इंस्टॉल करके ले सकते हो, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, वेबसाइट पर ओपन करोगे तो वेबसाइट में ही कोर्स ओपन होगा, ऐप में ओपन करोगे तो ऐप में ओपन होगा, दोनों जगह ओपन नहीं होगा। या तो आप वेबसाइट में ले लीजिए या तो आप ऐप में ले लीजिए, जैसा आपको सूट करे। तो मान लो मैं B.Ed एंट्रेंस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर RIE B.Ed वाला आपको कोर्स देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आप जो है ना कोड यूज करना, ठीक है। यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर कंटेंट पर आओ, व्यू पर क्लिक करो और यहाँ पर आप रजिस्टर कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप रजिस्टर कर लेना। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको, आप अपना डिटेल डाल के ऑब्वियसली रजिस्टर करोगे। रजिस्टर करने के बाद आप Delhi Bytes अंडरस्कोर मतलब स्पेस दीजिएगा, सीटेट ये कोड यूज करिएगा, आपका काम बन जाएगा बहुत इजीली। ये मैं वापस से लिख दे रहा हूँ, क्या लिखना है, Delhi Bytes, ठीक है, Delhi Bytes, और यहाँ पर स्पेस दे दोगे, ठीक है, सीटेट कोड यूज कर लेना। सेम चीज ऐप में भी वन ट्रिपल नाइन में आपका काम बन जाएगा, इतना भी आप कर लीजिए। तो फ्री वाला भी कंटेंट मैंने बता दिया है कि जाके Delhi Bytes के यूट्यूब पर आप देख सकते हो, पेड वाला भी मैंने बता दिया है कि तुम कैसे ले सकते हो, बस आप उसको किसी तरह कर लीजिए। इतना भी आप कर लेते हो तो जितना मैंने बताया है आप RIE B.Ed में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। ऑल्सो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि बीच एग्जाम में ना फर्जी इधर उधर प्लान बनाने लगते हैं कि सर हमको तो देना नहीं है, मेरे घर वाले तो वहां भेजेंगे नहीं, उस वाले आरआई में ये हो रहा है, इस वाले आरआई में ये हो रहा है। देखो जब तक तुमको वो कॉलेज वाला एडमिशन ना दे देना तब तक तुम ये मत बोलो कि वहां एडमिशन लेंगे कि नहीं, पेपर देंगे कि नहीं देंगे, वो भी कोई तुमको बुला नहीं रहा है। पहले तुम क्वालिफाई कर लो, जब तुमको वहां से कॉल आए तब तुम डिसाइड करना कि लेना है नहीं लेना है, हम जाएंगे नहीं जाएंगे। तो इसी बहाने जब आप क्वालिफाई करते हो तो एटलीस्ट आपके पास रिज्यूमे में, सीवी में रहता है भविष्य में बताने के लिए कि हाँ मैंने RIE B.Ed का एग्जाम क्वालिफाई किया था और because of so and so reason मैं नहीं किया, तभी आपका रीजन जस्टिफाई है। एक तो मिल भी नहीं रहा है, ऊपर से अंगूर खट्टे हैं वाला सिचुएशन हो गया है, तो इस तरह से नहीं होना चाहिए। तो RIE B.Ed का जो पेपर स्ट्रक्चर है, language proficiency English, teaching aptitude शिक्षण अभिरुचि का थर्टी क्वेश्चन, रीजनिंग का थर्टी क्वेश्चन। रीजनिंग ऐसा है कि हर टॉपिक से आप पांच क्वेश्चन भी लगा लीजिए, जैसे मान लो रीजनिंग के दस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहा है, हर टॉपिक से पांच क्वेश्चन प्रैक्टिस कर डालो, डालो इजीली काम बढ़ जाएगा। टीचिंग एप्टीट्यूड, टीचिंग एप्टीट्यूड का पास्ट का दो तीन साल का पेपर देख लो, टीचिंग एप्टीट्यूड का आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो। टीचिंग एप्टीट्यूड में क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, video is not more sufficient, जब तक आप क्वेश्चन नहीं प्रैक्टिस करोगे तब तक काम नहीं बनेगा। टीचिंग एप्टीट्यूड में क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, इजीली तुम जो है टीचिंग एप्टीट्यूड में क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे। And same goes for English. और कोई भी ऐसा है जिसको मान लो बहुत ऐसा मन है कि सर हमको पेड वे में भी टीचिंग एप्टीट्यूड का अलग से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, तो अगेन Delhi Bytes के वेबसाइट पर आना, मॉकअप एग्जाम में यहाँ तुमको टीचिंग एप्टीट्यूड देखने के लिए मिल जाएगा, इसको भी आप जाके ले सकते हो। तो यहाँ पर टीचिंग एप्टीट्यूड के अच्छे खासे क्वेश्चन आपको सेपरेट वे में मिल जाएंगे। जिनको भी थोड़ा भी लग रहा है कि एग्जाम में आप मेक थ्रू कर सकते हो, थोड़ा भी आपका प्रिपरेशन ठीक है, उन लोगों को स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन रहेगा जाके टीचिंग एप्टीट्यूड वाले प्रैक्टिस करिए। जितना अधिक से अधिक प्रैक्टिस रखिए श्योर शॉट आपका सिलेक्शन होगा। बाकी के सभी कैंडिडेट्स को बहुत सारी शुभकामनाएं, ऑल द वेरी बेस्ट। तो पेड फ्री मैंने दोनों एक्सप्लेन कर दिया, क्या बातों का ध्यान रखिए, कितना आपको उस पर सीरियस होने की जरूरत है। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी वीडियो लेक्चर्स के लिंक वगैरह दे रखे हैं आर आई से, उनको भी आप एक्सेस कर सकते हैं। Thank you and God bless you all. And जितने लोग भी इस वीडियो लेक्चर को देख रहे हैं, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को ऊपर वाला करे कि आप सबका सिलेक्शन हो। All the very best.